Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmaceutics में चैप्टर नंबर फाइव का नेक्स्ट लेक्चर, यानी कि क्या पढ़ रहे थे हम लोग? pharmaceutical dosage form, है ना। और हम लोगों ने लिक्विड ओरल प्रिपरेशन को खत्म कर लिया है और अब हम लोग आ गए हैं topical preparation पे। ठीक है, ध्यान रखना लिक्विड ओरल प्रिपरेशन जो थी वो खत्म हो चुकी है। अब हम लोग क्या स्टार्ट हो रहा है? topical preparation स्टार्ट हो रहा है, जिसके अंदर आज हम लोग सबसे पहले लेंगे ointment. ये जो ointment है बेटा, इसको थोड़ा सा डिटेल में पढ़ाने वाला हूं मैं, क्योंकि इसी के अंदर की बहुत सारी चीजें आने वाले लेक्चर्स में काम आएंगी। तो ठीक है ना, तो इसको थोड़ा सा आप लोगों को क्या करना है, डिटेल में पढ़ना है, समझना है जो मैं बता रहा हूं, और अच्छे से कॉपी पेन लेके बैठ जाना, क्योंकि ointment अगर समझ में नहीं आएगा तो हो सकता है कि आगे के जो चैप्टर हैं इस लेक्चर, उस टॉपिकल प्रिपरेशंस के, वो आप लोगों को समझ में ना आए। क्लियर है? स्टार्ट करें? चलो इसको हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो topical preparation, टॉपिकल मतलब जो हमारे सरफेस पे, चेहरे पे, है ना, बॉडी के सरफेस पे जो लगाते हैं topical preparation, उनको बनाने के लिए जो विधि है उसको प्रिपरेशन कहते हैं। यहाँ पे हम बात करेंगे ointment की। तो तुम लोगों ने देखा होगा कहीं पर ointment लिखा होता है, कहीं पे पेस्ट लिखा होता है, कहीं पे जेल लिखा होता है और ट्यूब में भरे हुए होते हैं। तो बहुत बारीक सा डिफरेंस होता है इन लोगों के अंदर, इनकी बनावट में थोड़ा सा क्या होता है, डिफरेंस होता है। अब क्या डिफरेंस है उसको देखते हैं। उससे पहले हम लोग थोड़ा सा यहां पर क्या है, स्किन का जो पार्ट है हमारा, उसको थोड़ा सा रिवाइज कराऊंगा, दो तीन चीजें बतानी है। स्किन तुम लोग कहां पढ़ चुके हो? एचएपी में, है ना, ह्यूमन एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी में। तो यहां पर तुमको सिर्फ एक चीज रिवाइज करवानी है, जो सबसे ऊपर की परत होती है एपिडर्मिस, उसके नीचे डर्मिस, और सब डर्मिस है ना, ये जो एपिडर्मिस और डर्मिस, ये हमारी मेन क्या है, स्किन का पार्ट है, ऊपर जो स्किन कहलाती है। Then आता है हमारा हाइपोडर्मिस और ये फेसिया, यहां पर ये क्या आ गई, मसल्स आ गई, ये क्या आ जाती है यहां पर, मसल्स आ जाती हैं, ठीक है ना। तो हाइपोडर्मिस पार्ट में ग्लैंड्स वगैरह मौजूद हैं। तो ये थोड़ा सा समझना है, बाद बाकी यहाँ डिटेल में हम कुछ नहीं समझेंगे। इन परतों को पार करते हुए देखो ये ब्लड वेसल्स वगैरह है हमारे पास, लिम्फ और ब्लड वेसल्स, ये हाइपोडर्मिस में हमारे यहाँ मौजूद है, ठीक है ना, लिम्फ और ब्लड वेसल्स, ठीक है ना। यहां तक किसी तरीके से ड्रग्स को कई बार पहुंचाना होता है, कई बार, अदरवाइज ये ऊपर मतलब यहां तक नहीं रहेगा। टॉपिकल प्रिपरेशन में क्या रहेगा, हमारी स्किन की इन्फेक्शन ज्यादातर रहती है तो ये ठीक होती हैं, और किस तरह से स्किन, अ, दवाइयां क्रॉस करके अंदर आती हैं वो भी अभी देखते हैं, ठीक है। उम्मीद कर रहा हूं ये स्ट्रक्चर याद आ गया होगा। ये स्ट्रक्चर इसलिए रख लिया बेटा क्योंकि यहाँ पर कुछ टर्म्स हैं जो बच्चों को थोड़ा कंफ्यूज करते हैं, जैसे कि सबसे ऊपर की परत एपिडर्मिस, then dermis, hypodermis, जिसको हम लोग सबक्यूटेनियस कहते हैं। डर्मिस is your cutaneous, डर्मिस को हम लोग क्या बोलते हैं? क्यूटेनियस बोलते हैं। क्यूटेनियस के नीचे सब क्यूटेनियस और उसके नीचे मसल्स। तो ये ऊपर की तीन परतें होती है, मसल्स हमारी फिर नीचे आती हैं। बात समझ में आ रही है? बस टर्म्स क्लियर कर रहा हूं फटाफट, और कुछ नहीं है। फिर देखो वही कहानी आ गई, हेयर है, एपिडर्मिस, ठीक है ना। हेयर देख लो कहां तक जा रहा है हमारा, सब क्यूटेनियस तक जा रहा है, हाइपोडर्मिस तक जा रहा है, ठीक है। ये एपिडर्मिस और डर्मिस, सॉरी ये हमारी स्किन होती है। एपिडर्मिस और स्किन का जो पार्ट है डर्मिस, ये हमारी क्या पार्ट, किस पार्ट के अंदर आती है? स्किन। स्किन के दो पार्ट होते हैं, एपिडर्मिस जो ऊपर की खाल से दिखती है और डर्मिस जो मेन हमारी स्किन होती है। उसके नीचे आ जाता है हाइपोडर्मिस, यानी कि सब क्यूटेनियस टिश्यूज वगैरह आ जाते हैं। क्लियर है बातें? उसी तरह फिर लेयर्स ऑफ स्किन कौन सी चीज में क्या क्या पाई जाती है? एपिडर्मिस के अंदर सेल्स होते हैं, produce pigments and protect immune system. Dermis के अंदर नर्व एंडिंग्स होती हैं, यानी कि हमारी जो नर्व्स होती हैं, नसें होती हैं दिमाग से आती हैं, वो यहाँ पर आके एंड होती हैं। यहाँ पे ऑयल, स्वेट ग्लैंड और हेयर फॉलिकल पाए जाते हैं। थोड़े से एचपी में काम आएंगे, ठीक है ना। और यहाँ पे कई बार कुछ टर्मोलॉजी होंगी जहां पे ये समझने में हेल्प करेगा। सब क्यूटेनियस टिश्यू में क्या है? मेड अप ऑफ फैट, यहाँ फैट पाया जा रहा है, कनेक्टिव टिश्यूज हैं यार, लार्जर ब्लड वेसल्स हैं, ठीक है। वहां अगर ये आता है तो फटाफट स्किप कर दो, ठीक है, लेकिन यहां पर इसको समझ लो, ये अपना यहां से अब स्टार्ट हो गया। क्लियर है? वो स्किन का पार्ट थोड़ा सा बताना था और कुछ नहीं था कि जब दवाई हमने लगा दी है, देखो ड्रग फॉर्मुलेशन, ये जो है ऊपर हमने दवाई लगा दी, ये हम लोगों ने दवाई लगा दी इस टाइप से, ठीक है ना, दवाई भरी हुई है ये। ये दवा लगने के बाद किस तरीके से हमारा सबसे ऊपर की जो स्किन होती है उसको पार करता हुआ सबसे नीचे की तरफ कैसे बढ़ता है, तो तीन तरीके हैं। तीन तरीके कौन से हैं? एक तो जो हेयर फॉलिकल होते हैं, स्वेट डक्ट है या हेयर फॉलिकल है, उनके जो रास्ते हैं, उनकी जो छेद हैं, उसके छेद के थ्रू होता हुआ हमारी बॉडी में एंटर कर सकता है। कुछ ड्रग डायरेक्ट एंटर कर जाएगा, सबको क्रॉस करता हुआ चला जाएगा। और कुछ ड्रग्स जो होते हैं वो क्या है, जो कॉर्नियोसाइट ब्रिक्स होती हैं, ठीक है ना, इनको पार नहीं कर पाते हैं, तो वो इस तरह का रास्ता फॉलो करते हैं और इस तरीके से फाइनली कहां पहुंचते हैं, वो हमारी बॉडी के अंदर पहुंचते हैं। बात समझ में आ रही है? क्लियर है? तो स्ट्रेटम कॉर्नियम, इसी को क्रॉस करना होता है, फिर हमारा ड्रग कहां होता है, अंदर पहुंच जाता है। तो तीन तरीके से हमारी ड्रग क्रॉस करती है, हेयर फॉलिकल के थ्रू या स्वेट ग्लैंड के थ्रू, ठीक है, पूरा एकदम क्रॉस करता हुआ चला जाएगा, सबको स्ट्रेटम कॉर्नियम को डायरेक्टली क्रॉस कर जाएगा। स्ट्रेटम कॉर्नियम के अंदर जो ब्रिक्स पाई जाती हैं, कॉर्नियोसाइट्स पाए जाते हैं, अगर ड्रग उनको पार नहीं कर पाती है तो उनके बीच में जो गैप्स होते हैं उनसे क्रॉस करता हुआ आता है, ठीक है, क्लियर है? चलो आगे आते हैं। अब यहां से हमारा मेन चैप्टर स्टार्ट हो जाता है, ointment यानी कि topical preparation. इंट्रोडक्शन की बात करें अगर हम लोग, तो इंट्रोडक्शन में क्या है हमारे पास, अरे ओके, तो इंट्रोडक्शन में क्या है, द टॉपिकल एजेंट्स आर दो सब्सटेंस। यह है जो टॉपिकल एजेंट है वो सब्सटेंस है which apply to the body surface, जिसको हम अपनी बॉडी सरफेस पर लगाते हैं। सिंपल सी बात है, including application within the body cavities, और कई बार बॉडी कैविटीज के अंदर भी लगाते हैं, कान है, नाक है, ठीक है ना। दैट ओपन्स आउटसाइड, वो बॉडी कैविटी जो बाहर की तरफ खुलती है, कि मुंह बाहर की तरफ खुल रहा है, नाक बाहर की तरफ खुल रही है, ठीक है, वेजाइनल कैविटी है, ठीक है। These are the compound that act locally with skin. Locally जहां पर लगाओगे वहीं पर असर करते हैं बस, और कहीं असर नहीं करेंगे लोकली, ठीक है ना। और म्यूकस मेम्ब्रेन, या जो म्यूकस मेम्ब्रेन है मेनली बाय मैकेनिकल और फिजिकल मैनर, या तो वहीं काम करेंगे या म्यूकस मेम्ब्रेन के ऊपर काम करते हैं, जो छाले वाले कहीं पड़ जाते हैं उस पर लगाते हैं ना मुंह के अंदर हम लोग, तो म्यूकस मेम्ब्रेन के ऊपर काम करते हैं। Topical agent does not absorb directly into the circulation. Mark करेंगे बेटा इस बात को कि टॉपिकल एजेंट हमारा जो ब्लड का सर्कुलेशन है उसमें डायरेक्टली एब्जॉर्ब नहीं होता है जाकर के। Compound have little pharmacological effect, याद ध्यान रखेंगे इन कंपाउंड्स का हमारी बॉडी के ऊपर, यानी कि हमारी जो फार्माकोलॉजी है हमारी उसके ऊपर कोई भी फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट नहीं दिखाता जनरली आमतौर पर। The fact of compounds are that when they are applied produce variety of effect. जब हम इसको लगाते हैं तो कई तरह के इफेक्ट आ सकते हैं, डिपेंड करता है कि हम किस चीज का। एड्सॉर्बेंट, एड्सॉर्बेंट होता है कि ये हमारी स्किन के ऊपर एक परत बना लेगा, बस। परत बनने से क्या है, धूप का और स्किन का डायरेक्ट कॉन्टेक्ट नहीं होगा। एस्ट्रिंजेंट स्किन को श्रिंक कर सकता है, पढ़ रखा हमने फार्माकोग्नोसी में एस्ट्रिंजेंट्स क्या होते हैं, जो स्किन को श्रिंक कर देते हैं और उसको क्या अंदर का वाटर मॉलिक्यूल बाहर निकाल देते हैं, स्किन थोड़ी टाइट सी हो जाती है, अच्छी लगती है। डिमल्सेंट शांत करना, खुजली हो रही है, रैशेस पड़ रहे हैं, उसमें जो अजीब सा लग रहा है उसको शांत करती है। इमोलिएंट मुलायम करती है, ठीक है, मॉइस्चराइज करेगी तो स्किन थोड़ी मुलायम मुलायम से लगती है। और प्रोटेक्टिव, एक ड्राई स्किन को टच करो और एक मॉइस्चराइज स्किन को टच करो तो जो मॉइस्चराइज स्किन होती है वो मुलायम होती है, ठीक है। Some compounds also exhibit antimicrobial astringent activity topically, कुछ कंपाउंड्स में एंटी माइक्रोबियल एक्टिविटी भी पाई जाती है। Some inorganic compounds have topical local activity, कुछ इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स है ना, जो हम लोगों ने कहां पढ़ रखा है, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में, याद आया टॉपिकल एजेंट्स, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री याद आई, जहां पे हम लोगों ने पढ़ रखा है टॉपिकल एजेंट, तो वही उसी बात कर रहा है। कुछ इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स भी ऐसे होते हैं आमतौर पे जो लोकल एक्टिविटी दिखाते हैं और टॉपिकल एक्टिविटी दिखाते हैं। ऑक्लूसिव इफेक्ट, एक टर्म आएगा बेटा बार बार, ऑक्लूसिव इफेक्ट, ऑक्लूसिव इफेक्ट, तो उसको मैंने यहां समझा दिया। Occlusion of the skin is used in the clinical dermatology to, क्या होता है ये, कौन सा इफेक्ट है, promote wound healing and to increase the transcutaneous penetration of topically applied drug. जो ऑक्लूसिव इफेक्ट होता है किसी टॉपिकल एजेंट का जो हम स्किन पे लगाते हैं, उसका मतलब ये होता है कि वो जो टॉपिकल एजेंट है वो प्रमोट कर रहा है, बढ़ावा दे रहा है वाउंड हीलिंग को, हमारे जख्मों को भरने में बढ़ावा देता है, जल्दी जल्दी भरने में हेल्प करता है और इंक्रीज करता है ट्रांसक्यूटेनियस। अब देखो वर्ड आ गया यहां पर क्यूटेनियस, इसीलिए वो स्टार्टिंग में बताया मैंने, जो क्यूटेनियस वाला पार्ट है उसको क्रॉस करने में, ट्रांस क्यूटेनियस पेनेट्रेशन, उसको भेजने में हेल्प करते हैं ये जो ड्रग्स होते हैं। ऑक्लूसिव इफेक्ट यानी कि दो काम कर रहा है वो, एक जल्दी से जख्म ठीक करेगा और क्यूटेनियस उसको पेनेट्रेट करते हुआ अंदर चला जाएगा और टॉपिकली अप्लाइड ड्रग्स। तो ये जो इफेक्ट होता है जब जख्म जल्दी भरे और वो अंदर तक चला जाए तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, ऑक्लूसिव इफेक्ट कहते हैं। The inorganic compound used topically are broadly categorized on the basis of their usual action or use. जो इनऑर्गेनिक कंपाउंड हम लोग यूज करते हैं, जो अभी मैंने बात की, उसको हम दो तीन कैटेगरी में तोड़ सकते हैं, जैसे कि प्रोटेक्टिव्स और एड्जॉर्बेंट। प्रोटेक्टिव मतलब जो प्रोटेक्शन का काम करेंगे, एड्जॉर्बेंट जो सिर्फ एड्जॉर्ब होते हैं, एब्जॉर्ब नहीं होंगे, बेटा ध्यान रखना, एड्जॉर्ब एंड एब्जॉर्ब ये दो टर्म है। एड्जॉर्ब होगा बट एब्जॉर्ब नहीं होंगे, यानी अंदर नहीं जाएंगे, ऊपर ऊपर रहेंगे बस। एंटी माइक्रोबियल हो सकता है, एस्ट्रिंजेंट हो सकता है, सल्फर कंटेनिंग कंपाउंड्स हो सकते हैं, या कुछ मिसलेनियस कैटेगरी में आते हैं। तो फटाफट जरा हम इसकी कैटेगरी समझ लें। जो इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं, जो इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स टॉपिकल एजेंट की तरह काम करते हैं, ठीक है। Protectives are the agent that cover the skin, skin को क्या करते हैं, कवर करेंगे, और म्यूकस मेम्ब्रेन या जो हमारा मुंह के अंदर की मेम्ब्रेन है उसको कवर कर लेते हैं फ्रॉम पॉसिबल इरिटेंट। इरिटेंट मतलब जो उसको हानि पहुंचा सकते हैं उनसे बचाने के लिए उसको कवर कर लेते हैं। एग्जाम्पल क्या है, talc, silicone polymer, titanium dioxide, calamine lotion वगैरह जो हम लगाते हैं, ठीक है, वो सब प्रोटेक्टिव के अंदर आते हैं। Some chemically inert substance, inert मतलब जो किसी तरह से रिएक्ट नहीं करेंगे, एडजॉर्ब्ड, डिसॉल्व्ड और सस्पेंडेड पार्टिकल्स और gases, toxin etcetera are known as adsorbent, example talc, ठीक है ना। कुछ केमिकल सब्सटेंस है जो कि क्या है, केमिकली इनर्ट होते हैं, किसी टाइप का रिएक्शन नहीं करते हैं, जो कि क्या है, एड्जॉर्ब हो जाएंगे, डिसॉल्व हो जाएंगे या सस्पेंड रहेंगे, <coughs> सस्पेंडेड पार्टिकल्स और gases, toxins etcetera are known as adsorbents. Example यहाँ पे क्या है, टॉक हो जाता है। एंटी माइक्रोबियल की बात करें, इसको हम डिसइंफेक्टेंट भी कहते हैं और एंटीसेप्टिक भी कहते हैं। डिसइंफेक्टेंट जब हम लोग किसी नॉन लिविंग थिंग्स पे लगाते हैं और एंटीसेप्टिक जब अपनी बॉडी पे लगाएंगे। सेम चीज को, सेम चीज है, डिसइंफेक्टेंट में कंसंट्रेशन थोड़ा ज्यादा होता है, एंटीसेप्टिक में कंसंट्रेशन थोड़ा सा कम होता है, कंसंट्रेशन दवाई जो बनती है, ठीक है। इसमें कौन आ गया, hydrogen peroxide, potassium permanganate, sodium perborate, ठीक है, iodine and iodine preparation, chlorinated lime, sodium hypochlorite solution, ठीक है। एग्जांपल क्या है, boric acid, borax, silver, silver compound, mercury compound etcetera. Astringent, zinc chloride, zinc sulphate, ये इसके एग्जांपल है यहाँ पर, ठीक है। तो बेसिकली तुम्हें क्या है कि इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स की, इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स के जो टॉपिकल एजेंट्स हैं उनको चार से पांच कैटेगरी में तोड़ा गया है, प्रोटेक्टिव, एंटीमाइक्रोबियल, एस्ट्रिंजेंट्स और मिसलेनियस कंपाउंड, जिसमें सल्फर और सल्फर कंटेनिंग कंपाउंड्स मौजूद होते हैं। क्लियर है बातें?
ठीक है, तो वो इनऑर्गेनिक कंपाउंड का था। अगर आप जर्नल, ये आपका आईएमपी है, <laughs> ठीक है बेटा, वो इनऑर्गेनिक कंपाउंड की वो थी classification as a topical agent. अगर आपसे कोई जनरल पूछता कि classification of topical preparation as a pharmaceutics, ठीक है, तो कंफ्यूज मत कर जाना, कई बार बच्चे ये याद करते हैं, लेकिन ये भी ठीक है, बट अगर हम अपने pharmaceutics प्रिपरेशन के हिसाब से देखेंगे तो solid preparation, liquid preparation, semi solid और मिसलेनियस प्रिपरेशन। तो जो टॉपिकल प्रिपरेशन है तीन, आ, चार कैटेगरी में आती है। जैसे कि टॉपिकल में बिल्कुल सॉलिड टॉपिकल पाउडर है, पॉल्टिस है, प्लास्टर है। लिक्विड में lotion, liniments, paint, solution, emulsions आ जाते हैं। सेमी सॉलिड है ना, पेस्ट और जेल टाइप की चीजें जो होती हैं, ointment, cream, paste, gel, suppository आ जाएगा। Miscellaneous transdermal drug delivery system है, टेप्स और गॉजेस है, रबिंग अल्कोहल्स होते हैं, लिक्विड क्लीनर है या टॉपिकल एरोसोल्स है। ठीक है, तो हमारे पास जो मुद्दा है इस समय, हमारे पास टॉपिक कौन कौन से हैं, एक ये टॉपिक है और एक ये टॉपिक है। इनके है ना लोशन, लिनिमेंट्स और ointment, क्रीम, पेस्ट और जेल, ये तो है सपोजिटरी। ये तो चार पांच चीजें पढ़नी है हमें। तो ज्यादातर हमारी प्रिपरेशन कैसी है, सेमी सॉलिड प्रिपरेशन है जो हमारे अभी कोर्स में मौजूद है। तो ध्यान रखना, क्वेश्चन बड़ा सिंपल सा आ सकता है कि cream is a liquid preparation और सेमी सॉलिड प्रिपरेशन, तो आंसर आ जाएगा क्या, cream is a semi solid preparation. बिल्कुल आ सकता है सवाल, ठीक है ना, वन मार्क्स में। ओके, चले आगे। तो ये आपका बेसिक क्लासिफिकेशन हो गया टॉपिकल प्रिपरेशन का। आगे आते हैं ointment. अब यहां से हमारा जो कैटेगरी हमारे कोर्स में दे रखी है ointment को हम यहां से स्टार्ट करेंगे। ये पीछे का क्या आ गया, एक तरह से इंट्रो था, ऊपर क्लासिफिकेशन वगैरह क्या क्या चीजें थी। मेन जो अपना जो दे रखा ointment, ठीक है ना। और मैं हमेशा बोल रहा हूं बेटा, pharmaceutics में उन्होंने लिख के छोड़ दिया, उसके अंदर क्या पढ़ना है, उसकी प्रिपरेशन पढ़नी है कि उसका क्या कहते हैं, एडिट, अ, उसके एडिटिव्स पढ़ने हैं, क्या पढ़ना है, ऐसा कुछ भी मेंशन नहीं किया है। तो इसीलिए हम लोग यहाँ पर क्या है, मजबूरी है कि सब कुछ कवर करते हुए चलना है, क्योंकि सब कुछ पूछा जा रहा है एग्जाम में। जो प्रीवियस ईयर पेपर आ रहे हैं, किसी स्टेट में कुछ पूछ ले रहा है, किसी स्टेट में कुछ पूछ ले रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले डेफिनेशन, ointment क्या है, सेमी सॉलिड dosage form होती है that are widely used in medicine for treating various skin condition. Simple सी बात है, सेमी सॉलिड dosage form जो ट्रीट करते हैं बहुत सारी स्किन कंडीशन को, याद हो गया, simple. These are made by combining a drug. Obviously बात है, कोई भी दवा होगी तो हम कंबाइन करेंगे दवा को और कॉम्बिनेशन ऑफ ड्रग, या कई सारी दवाएं हो सकती हैं विद अ बेस और व्हीकल। भाई जाहिर सी बात है, किसी में बेस और व्हीकल क्या होता है, याद है ना, जिसके अंदर दवा घोल करके बनाई जाती है, ठीक है। Which is typically a mixture of petrolatum and mineral oils. इस केस में, ointment के केस में जो बेस होता है वो पेट्रोलेटम या मिनरल ऑयल्स होते हैं ज्यादातर, ठीक है। पेट्रोलेटम मतलब समझ रहे हो, जो गाढ़ा, मतलब एक तरह से थोड़ा सा चिकनापन ointment टाइप का स्ट्रक्चर प्रोवाइड करवाता है उसको, ठीक है। एग्जाम्पल ऑफ ointment क्या है, Mupirocin ointment IP two percent W by W, betamethasone valerate and salicylic acid skin ointment. तो बेटा जब भी मैंने कहा है, मेरा लेक्चर भी आप लोगों ने देखा होगा, मैंने कहा था डेफिनेशन हमेशा याद रखनी है तुमको। डेफिनेशन के साथ साथ एक एग्जाम्पल भी अगर आप लोग दे देते हो तो आपका जो आंसर है परफेक्ट हो जाता है। अगर आप एक डेफिनेशन लिख देते हो, यहाँ पे चलो मान लिया इतना ही लिखता और साथ में एग्जाम्पल दे दिया, तो एक नंबर देने से आपको कोई भी रोक नहीं सकता है, एक नंबर मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है ना। आगे आते हैं एडवांटेज। ये तो देखना ही है भैया कि आखिर हमने यही क्यों तरीका अपनाया, ointment क्यों बनाए, कुछ तो एडवांटेज होगा। इनहेंस ड्रग डिलीवरी सिस्टम या इनहेंस ड्रग डिलीवरी, ड्रग की डिलीवरी को इनहेंस करने के लिए, बढ़ावा देने के लिए कि ड्रग की डिलीवरी बढ़ सके। कैसे बढ़ेगी ड्रग डिलीवरी का मतलब क्या है, हम जहां तक दवा पहुंचाना चाहते हैं वहां तक दवा पहुंचे। कैसे, हम स्किन के ऊपर दवा पहुंचाना चाहते हैं, अब दवा जो खाएंगे वो तो यहां पे आएगी नहीं, समझ रहे हैं, इंजेक्शन जो ब्लड में चला गया वो यहाँ पे उतना इफेक्ट नहीं करेगा, जो हम लगा देंगे क्रीम वो जल्दी इफेक्ट करेगा, ठीक है। Ointment are often used to deliver drug to the skin. Skin के, स्किन को हमको जब दवा पहुंचानी है, स्किन को सप्लाई करनी है, स्किन बेचारी बीमार है, कह रही है हमें कुछ दो तो हमने दवा खा ली, तो स्किन बोल रही भैया तुमने पेट में डाल दी दवा, हमें तो ऊपर लगाओ कुछ, ठीक है। तो इसीलिए आ गया इनहेंस्ड ड्रग डिलीवरी सिस्टम, ठीक है, because they can penetrate the skin more effectively. अब क्या है, स्किन के ऊपर लेयर जो मैंने डिस्कस की थी, उस स्किन की वहां तक पहुंचने के लिए, भाई हमारी दवाएं जो हम खाते हैं कहां तक पहुंचेगी, यहाँ पे सेल्स और टिश्यू या ब्लड सप्लाई पहुंच रही है, तो ऊपर की परतें हैं स्किन की, वहां पर उतना इफेक्टिवली जो दवा चीज खा रहे हैं वो नहीं पहुंच रही है, है ना। तो ये दवाई डायरेक्टली हमारी वहां पर काम करती हैं, penetrate the skin more effectively than other topical formulation such as creams और लोशन। और एक और इसकी खासियत है, क्रीम और लोशन के कंपैरिजन में इसका पेनिट्रेटिंग इफेक्ट बहुत ज्यादा है। This allows the drug to be absorb more quickly and effectively. इसकी वजह से ये काफी अच्छी तरीके से एब्जॉर्ब होता है और इफेक्टिवली और क्विकली काम करता है, resulting in faster and more complete healing. जल्दी से और पूरी तरीके से हील कर देता है, ठीक कर देता है। बात समझ में आ रही है। लॉन्ग लास्टिंग इफेक्ट, लंबे समय तक इसका असर रहता है। लॉन्ग लास्टिंग इफेक्ट मतलब लंबे समय तक इसका असर रहता है। Ointment have a longer duration of action, इसका जो काम करने का ड्यूरेशन है काफी लंबा समय होता है। Than the other topical formulation, जो अदर टॉपिकल फॉर्मुलेशंस हैं जो ऊपर हमने देखी उनके कंपैरिजन में इसका जो ड्यूरेशन ऑफ एक्शन है वो काफी देर तक रहता है। This is because they remain on the skin for longer period. भाई तभी हो पाएगा ना, ये क्या स्किन के ऊपर लगा दिया तो बहुत लंबे समय तक स्किन के ऊपर रहते हैं, जब तक इन्हें अच्छे से साफ सुफ ना करो ये बने रहते हैं स्किन के ऊपर, ठीक है। Because they remains on the skin, ये लंबे समय तक स्किन पर रहते हैं for a longer period of time, allowing the drug, जिसकी वजह से ड्रग को काफी समय मिल जाता है, allowing the drug to absorb more slowly and providing sustained release of the active ingredient. अब जो ointment है लंबे समय तक स्किन के ऊपर रह पा रहा था, उसके अंदर जो दवाइयां हैं वो लंबा समय मिल जाता है, आराम से एब्जॉर्ब हो पाते हैं और लंबे समय तक सस्टेन रिलीज, धीरे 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 वो रिलीज होकर के स्किन के अंदर जाता रहता है, एब्जॉर्ब होता रहता है और हमें फायदा पहुंचाता है। प्रोटेक्शन, ointment फॉर्म है प्रोटेक्टिव बैरियर।
On the skin that can help to prevent further damage और इन्फेक्शन। ये एक तरह की प्रोटेक्टिव लेयर बना लेती है जिसकी वजह से स्किन को और कोई ज्यादा नुकसान नहीं होता है, ठीक है। किससे नुकसान है? ऐसे चोट पहुंचाओगे, खींचोगे तो टूटी फूटी जाएगी, एनवायरनमेंट से नुकसान नहीं होता है, ठीक है ना। This is particularly useful in treating condition such as burns और ओपन वाउंड्स। अब कोई जल गई है चीज तो बाहर की धूप लग रही है या डस्ट जम रही है, उससे जल्दी ठीक नहीं होगा, तो ये एक प्रोटेक्टिव लेयर बना लेती है, ठीक है। Where the skin is vulnerable, ठीक है, जहां जल गया है या जख्म खुला हुआ है वहां पे स्किन कैसी है, वल्नरेबल। वल्नरेबल मतलब इजीली इंफेक्टेड हो सकती है, जो काम इजीली हो जाए, वल्नरेबल टू इन्फेक्शन, वहां इन्फेक्शन बहुत इजीली और आराम से हो जाएगा। तो इसीलिए ये प्रोटेक्शन का भी काम करती है, ये एडवांटेज है। मिनिमल इरिटेशन, इसका इरिटेशन बहुत कम है, दूसरों कंपैरिजन में बहुत कम, ना के बराबर इरिटेशन करती है। Ointment are generally less irritating to the skin than other topical formulation. दूसरे टॉपिकल फॉर्मुलेशन के कंपैरिजन में ये उतना ज्यादा इरिटेट नहीं करती है, ठीक है। सच एज क्रीम्स और लोशन, इनके कंपैरिजन में इसका इरिटेशन कम है। This is because they contain fewer preservative and additive that can cause irritation. इसके अंदर इनके कंपैरिजन में प्रिजर्वेटिव और एडिटिव्स, ठीक है ना, काफी कम मात्रा में होते हैं, और जो प्रिजर्वेटिव और एडिटिव डालते हैं हम लोग ड्रग्स के अंदर, ठीक है ना, वही क्या करते हैं, इरिटेशन कॉज करते हैं, और वो बहुत कम होती है इसके अंदर, तो इसकी वजह से इरिटेशन नहीं होती है। They are easy to handle than the bulky liquid dosage form. और लिक्विड dosage form से बात की जाए तो उसके कंपैरिजन में ये काफी ईजी है, वो बल्कि होती हैं। They are chemically more stable than liquid dosage form. जो पीने वाली दवाएं होती हैं उसके कंपैरिजन में ये काफी स्टेबल है, वो जल्दी खराब होंगी, लिक्विड वाली ये लेट में खराब होती हैं। They are directly applied to the target area, जहां हम चाहते हैं वहीं पर उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि पहले पेट में जाएगी, फिर घुलेगी, फिर ब्लड में पहुंचेगी, फिर उस एरिया में पहुंचेगी, ऐसा नहीं। टारगेट एरिया, हमें यहां दिक्कत है हम यहीं लगा लेंगे, ठीक है ना। Avoiding the other body part, इससे क्या हमारे दूसरे बॉडी पार्ट से केमिकल नहीं जा रहा है, केमिकल नहीं लग रहा है, जिनको जरूरत नहीं है वहां पर हमें दवा को पहुंचाने की जरूरत नहीं है। क्लियर है? डिसएडवांटेज क्या है? एडवांटेज हो गया। ग्रीसी टेक्सचर, ग्रीसी टेक्सचर मतलब ग्रीसी टेक्सचर बच्चों जो ग्रीस होता है ना अपना, जो साइकिल में लगा हुआ होता है, साइकिल में गाड़ियों में ग्रीस लगता है, कहीं पे लग जाए कपड़ों पे या हाथ में तो ग्रीस चिकनाई जैसा जो आता है, वैसा ही ointment लगाने पे हमें ग्रीसी टेक्सचर फील होता है, ऐसा लगता है ग्रीस जैसा लग गया है, ठीक है। That is called greasy texture. Ointment have a greasy texture that can make them uncomfortable to use, जिसकी वजह से क्या होता है, थोड़ा चिकना चिकना अजीब सा लगता है, अनकंफर्टेबल जैसा लगता है। This is particularly true for people with oily और एक्ने प्रोन। अब ये चिकना जैसा खराब क्यों है? उन लोगों के लिए खराब है जिनको मुहासों की दिक्कत है या ऑयली स्किन है, ठीक है ना।
Who may find that the ointment clogs their pores, जिसकी वजह से चिकना होने की वजह से उनके जो छेद हैं, उनके जो पोर्स हैं, छेद, वो क्लॉग हो जाते हैं, ब्लॉक हो जाते हैं, एंड एग्जेसरबेट देयर कंडीशन, और जो उनकी स्किन की कंडीशन चल रही है कोई, उसको और ज्यादा बढ़ा सकते हैं। स्टेनिंग, पहला हो गया ग्रीसी टेक्सचर, दूसरा स्टेनिंग, दाग, अगर कपड़ों पे लग जाए तो दाग पड़ जाता है, स्टेन मतलब दाग। ointment कैन स्टेन, दाग कर लगा सकते हैं कपड़ों पर एंड बेड पर। ointment पीठ में लगा के सो गए या हाथ में लगा के सो गए और कप बेड पर लग रहा है तो दाग पड़ जाता है, जैसा कि ग्रीस से पड़ सकता है। Which can be inconvenient and unsightly, ठीक है, जो काफी अजीब लगता है और दिखने में भी खराब लगता है। This is particularly true for ointment that contain strong dyes और पिगमेंट्स। ये किन के लिए, किन, किस टाइप के ointment के लिए ज्यादा कहा जाता है, जिनके अंदर बहुत स्ट्रॉन्ग डाई, कोई कलर मैटर पड़ा हुआ है या कोई पिगमेंट पड़े हुए हैं जिसकी वजह से बहुत जबरदस्त कलर छूटता है। Limited use, ointment are not suitable for all skin condition. Her type की स्किन के लिए ointment अच्छे नहीं होते, ठीक है ना। For example, they may not be effective in treating condition that require the active ingredients to be absorbed quickly into the skin such as acne. अब मान लो मुहासे हैं जहां पे हम चाहते हैं कि जो एक्टिव इंग्रेडिएंट्स है वो क्विकली एब्जॉर्ब हो, बट ointment के अंदर से एक्टिव इंग्रेडिएंट्स क्विकली एब्जॉर्ब नहीं होता है, तो ऐसी सिचुएशन में हम ointment का इस्तेमाल नहीं कर सकते। Allergic reaction, some people may be allergic to the ingredients in ointment. Ointment के अंदर जो इंग्रेडिएंट्स होते हैं, जो उसके अंदर तत्व पाए जाते हैं मेडिसिन मतलब मेन केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट के अलावा, वो कई बार क्या करते हैं, इरिटेशन या खुजली या रैश, लालपन छोड़ सकते हैं स्किन के ऊपर। दिस इज पर्टिकुलरली ट्रू, ये किन लोगों के लिए कार मतलब ऐसा होता है, विद सेंसिटिव स्किन, जिनकी स्किन सेंसिटिव है, और those who have history of allergic reaction, या जिन लोगों में पास्ट में एलर्जिक रिएक्शन रहा हो। They are bulkier than solid dosage form. Solid dosage form tablet वगैरह से तो भारी है ही ये। They are less stable than the solid dosage form, और सॉलिड dosage form के कंपैरिजन में ये कम स्टेबल भी है। ओके, अब बात करते हैं टाइप्स ऑफ ointment बेसिस, यानी कि व्हीकल बेसिस कह लो या व्हीकल कह लो। व्हीकल मतलब जिसके अंदर, जिस मीडियम में दवाइयों को डाल करके हम ointment बनाते हैं। तो पांच टाइप के हैं, hydrocarbon, absorption base, emulsion base, water soluble और कॉम्बिनेशन बेसिस, ठीक है ना। फटाफट सबको हम लोग देख लेते हैं एक बारी। तो इन्हीं को हम क्लासिफाई भी कर देंगे, यानी कि टाइप्स कह लो या क्लासिफिकेशन कह लो, ठीक है ना। टाइप्स कह लो यहां पर या इसको इसी को क्लासिफिकेशन कह लो। क्लियर है? टाइप्स कह लो या क्लासिफिकेशन कह लो। क्लासिफिकेशन की बात करें तो हाइड्रोकार्बन यानी कि जिसके अंदर कार्बन और हाइड्रोजन से, carbon plus hydrogen C H जिसके अंदर होगा, या इसी को हम ऑयलिजिनस बेस भी कहते हैं। Hydrocarbon bases are the most commonly used base, सबसे ज्यादा कॉमन बेस यही इस्तेमाल होता है।
ठीक है, they are composed of hydrocarbon such as, इसके अंदर हाइड्रोकार्बन होते हैं जैसे कि petrolatum, petrolatum just like petroleum jelly, जैसे हमारी वैसलीन होती है ना, लगभग वैसी होती है। Mineral oils which provide greasy consistency, तो याद रखेंगे जो ointment बेसिस है उसमें हाइड्रोकार्बन बेस है जिसकी वजह से इसको ग्रीसी कंसिस्टेंसी, ग्रीस टाइप का नेचर इसे मिलता है। एंड ऑक्लूसिव प्रॉपर्टी, अब देखो वर्ड आ गया फिर से ऑक्लूसिव, अब नहीं समझाऊँगा यहाँ पे मैं स्टार्टिंग बताया था, और इसी की वजह से इसकी प्रॉपर्टी ऑक्लूसिव हो जाती है। They are ideal for use in dry skin conditions, ये जो सूखी स्किन कंडीशन होती है उसके लिए ये आइडियल बेसिस हैं। And for protecting the skin from moisture loss, और स्किन को मॉइस्चर लॉस से भी ये बचाते हैं। तो कहने का कहीं ना कहीं एक्टिव इंग्रेडिएंट तो अपना काम करेगा ही करेगा, ये बेस भी अपना कुछ इफेक्ट दिखा रहा है स्किन के ऊपर। क्लियर है बातें? एग्जाम्पल में जैसे हाइड्रोकार्बन में कौन है, paraffin wax, soft paraffin, liquid paraffin, vegetable oils and animal fat, peanut oil, coconut oil, lanolin, bees wax, ठीक है, hydrogenated and sulphated oil, hydrogenated castor oil या hydrogenated and sulphated castor oil. Acid alcohol और ईस्टर के एग्जांपल में ले तो स्टीरिक एसिड है, स्टेराइल अल्कोहल है, आइसोप्रोपाइल मेरिस्टिकेट है। सिलिकॉन्स की बात करें तो डाइमिथाइल पॉलीसिलोक्सेन, सिलोक्सेन्स कहा जाता है इसको, ठीक है, बात समझ में आ रही है। नाउ डिसएडवांटेज, डिसएडवांटेज की बात करें तो क्या है, ग्रीसी होते हैं ये, चिपचिपे होते हैं और जल्दी से धुलते नहीं है। ग्रीसी होते हैं, चिपचिपे होते हैं और जल्दी से धुलते नहीं है। Retain body heat, body heat को ये अपने अंदर रख लेते हैं। Do not increase absorption, absorption को इंक्रीज नहीं करते हैं, ठीक है। Prevent drainage in oozing area, ठीक है, जो ऊजिंग जहाँ से कुछ चीज निकलती है, जैसे लिक्विड या सिक्रीशन हमारी बॉडी से निकलना चाहिए, उसको रोक देते हैं ये, ये इसका डिसएडवांटेज है। दे आर एनहाइड्रस, ये एनहाइड्रस हैं, इनके अंदर पानी नहीं होता। Do not absorb water and insoluble in water, पानी को एब्जॉर्ब नहीं करते हैं और पानी के अंदर घुलते भी नहीं है, ठीक है। तो ये इसका डिसएडवांटेज, एग्जाम्पल और खुद ये क्या है, तो ये जितने बेसिस हैं उसके बारे में यही बता दे रहा हूं, इन्हीं का इस्तेमाल बार-बार आगे होता रहेगा, जो आगे हम पढ़ेंगे पेस्ट वगैरह, जेल वगैरह, ठीक है ना। Now absorption basis, absorption basis में क्या है, absorption basis are ointment basis that are designed to be absorbed into the skin. ये बेस स्किन के अंदर एब्जॉर्ब हो जाएँगे। क्लियर है बातें, इसीलिए नाम दिया गया है एब्जॉर्प्शन बेसिस। क्लियर है। They are made up of mixture of hydrophilic and lipophilic substances, ठीक है, ये हाइड्रोफिलिक लाइपोफिलिक के मिक्सचर से बन के बना होता है, such as lanolin, beeswax and petrolatum. Absorption basis are ideal for use in wet skin, जो सूखी स्किन होती है, ड्राई कंडीशन होगी, उनके लिए एक आइडियल है, such as weeping eczema, eczema जो हमारी एक स्किन कंडीशन है वीप, उसके अंदर से निकल रहा हो कोई चीज एक लिक्विड टाइप का, as they absorb the excess moisture from the skin, ये स्किन से जो एक्स्ट्रा मॉइस्चर निकलता है उसको ये क्या कर लेते हैं, एब्जॉर्ब कर लेते हैं, ठीक है ना। ओके, नाउ एडवांटेज क्या है? Compatible with most of the medicaments, कई सारे मेडिसिन इसके अंदर हम लोग डाल सकते हैं और कई सारे मेडिकमेंट्स के साथ ये कॉम्पिटेबल है, उनके साथ कोई रिएक्शंस नहीं होती है। Absorb large quantity of water और aqueous substance, large quantity of water और एक्वस सब्सटेंसेस को ये क्या कर सकते हैं, एब्जॉर्ब कर सकते हैं। रिलेटिवली हीट स्टेबल, हीट में ये पिघलेंगे नहीं, जैसे ग्रीस होता है क्या, हीट में पिघल जाते थे ये, ठीक है ना, फैलेंगे फिर। इजीली स्प्रेडेबल, हाथ में लगाओ तो आराम से फैल जाती पूरे हाथ पे। Less occlusive and good emollients, ये सब बता दिया मैंने अभी ऊपर, इन सबके मतलब, मतलब aqueous substances can be incorporated, और जो एक्वस पानी वाली चीजें हैं वो इसके अंदर डाली जा सकती हैं। क्लियर है बातें। डिसएडवांटेज क्या है? Undesirable due to greasy nature, इसका भी हल्का सा नेचर कैसा है, ग्रीसी है तो अनडिजायरेबल है। चांस ऑफ माइक्रोबियल कंटेमिनेशन, क्योंकि पानी मौजूद है तो यहाँ पे माइक्रोबियल कंटेमिनेशन यानी माइक्रोब्स अटैक कर सकते हैं और इसको खराब कर सकते हैं। क्लियर है बातें। अब आते हैं इमल्सन बेसिस। इमल्सन हम सबको पता है दो टाइप के होते हैं, oil in water, water in oil. इसी टाइप के जो बेस है हमारे, वो बेस हमारा इमल्सन होगा। अब इमल्सन समझते हो अच्छे से, तो बेस हमारा यहाँ पर क्या है, इमल्सन है, उसके अंदर हम कोई दवाई वगैरह डाल करके अपना ointment तैयार करेंगे। तो वाटर इन ऑयल इमल्सन की बात करें, water in oil emulsion are ointment bases that contain a mixture of water and oil. Obviously बात है, वाटर ऑयल में क्या है, वाटर इन ऑयल, पानी ऑयल के अंदर। दिस इज डिस्पर्जन मीडियम, ठीक है, and this is dispersion phase. They are design to be used on wet और एक्सुडेटिव स्किन। एक्सुडेटिव मतलब जिस स्किन में से कुछ निकल रहा हो ना, लिक्विड टाइप का, या फट जाती है, कुछ और हो जाता है। Condition such as weeping eczema और डर्माटाइटिस, इन्फेक्शन वगैरह हो गया हो, ठीक है। They provide a cooling and soothing effect, ठंडापन लाते हैं स्किन के अंदर और सूदिंग, काम, अच्छा लगता है काफी effect, and are easily spreadable. ये आराम से पूरे हाथ पे ऐसे लगाओ। कुछ दवाइयाँ होती हैं जैसे कुछ ट्यूब वगैरह होते हैं, कुछ पेस्ट होते हैं, वो पूरे में फैलते नहीं है। इसको क्या लिया ऐसे लगाया तो पूरे में फैल जाते हैं आराम से। एग्जाम्पल क्या है, सल्फर और zinc ointment. Oil in water emulsion, अब क्या है, पानी को, आ, तेल को पानी में डाला गया है। Oil in water emulsion are ointment bases that contain mixture of oil and water. Obviously बात है इसके अंदर भी ऑयल एंड वाटर है, लेकिन इस बार क्या है, वाटर हमारा डिस्पर्जन मीडियम है, ऑयल क्या है, डिस्पर्जन फेस, ठीक है ना। They are ideal for use of dry skin, ठीक है, ये किसके लिए होता है, ड्राई स्किन के लिए है, कंडीशन के लिए। And provide a moisturising effect, कैसा इफेक्ट प्रोवाइड करवाता है ये, मॉइस्चराइजिंग इफेक्ट प्रोवाइड करवाता है। तो दोनों में थोड़ा डिफरेंस ध्यान रखेंगे, ठीक है। ये एक्सुडेटिव स्किन के लिए था, वेट गीली स्किन या एक्सुडेटिव स्किन के लिए, ये ड्राई स्किन के लिए है, ये दोनों में डिफरेंस आएगा। दे आर इजीली एब्जॉर्ब्ड, ये आराम से एब्जॉर्ब हो जाते हैं into the skin and do not leave a greasy residue. ये क्योंकि ऑयल इसके अंदर मेन कंटेंट, ऑयल बोल रहा हूँ, पानी इसके अंदर मेन कंटेंट है जिसके अंदर सारा इंग्रेडिएंट डाला जा रहा है, इसकी वजह से यहाँ पे कोई ग्रीसी रेसिड्यू नहीं रहता है, तो ध्यान रखेंगे ऑयल इन वाटर वाला। एडवांटेज इसमें एग्जाम्पल क्या है, वेनिशिंग क्रीम, पानी है तो उड़ जाता है, लगा दो गायब हो जाता है सब, ऐसा लगता है कुछ है ही नहीं यहाँ पर, ठीक है।
तो एडवांटेज क्या है? Miscible with exudate from lesions, जो उसके अंदर से निकल रहा है, जो जख्म है उसके अंदर जो पानी वानी निकल रहा है उसके साथ क्या है, ये दवाई पूरी मिल जाती है, घुल जाती है। Does not interfere with skin के फंक्शन, स्किन के जो फंक्शन है उसमें कोई दखलंदाजी नहीं करता है। Good contact with skin because of surfactant content, इसके अंदर सर्फेक्टेंट होता है जिसकी वजह से स्किन के साथ ही अपनी पकड़ बना के अच्छी रखता है। हाई कॉस्मेटिक एक्सेप्टेबिलिटी, कॉस्मेटिक में इसका काफी ज्यादा यूज है। Easily removable from the hair, ये बालों में अगर लगा दिया जाए तो, या इस बालों के स्कार्फ होता है ना, कई बार यहाँ खोपड़ी पर लगाया जाता है तो बालों से आराम से निकल आता है, क्योंकि क्या है इसके अंदर वो रहता है, पानी हमारा मेन कंटेंट है। डिसएडवांटेज क्या है? Emulsion, uh, water in, uh, disadvantage, water in oil emulsion greasy and sticky. जो वाटर इन ऑयल है वो ग्रीसी और स्टिकी होता है। Its acceptance is less, difficult to remove from body and clothing. तो डिसएडवांटेज एक्चुअली किसकी है? वाटर इन ऑयल वाले के डिसएडवांटेज है, ठीक है ना। ये ग्रीसी और स्टिकी होता है, difficult to remove from body clothing और its acceptance is less. Clear है? तो यहाँ पर थोड़ा सा ये ऑयल इन वाटर है तो ये वाटर इन ऑयल वाले का आ गया है यहाँ पे डिसएडवांटेज, ठीक है। एडवांटेज कहीं ना कहीं इसका है, डिसएडवांटेज इसके हैं। क्लियर है? तो हम कॉमन में लेके रख लेंगे इसको। वाटर सॉल्युबल बेसिस, ऐसे बेसिस जो पानी में सॉल्युबल है, इसको हम ग्रीसलेस बेस भी कहते हैं, मार्क कर लेंगे, वन मार्क्स क्वेश्चन है। ग्रीसलेस बेस के लिए हम लोग वाटर सॉल्युबल बेस का इस्तेमाल करते हैं। Water soluble bases are ointment bases, ये वो ointment bases that are composed of water soluble polymers. इसके अंदर ऐसे पॉलीमर्स डाले जाते हैं, यानी कि जिसके अंदर जो कंपोनेंट डाले जाएंगे वो वाटर सॉल्युबल होते हैं, सच एज पॉलीइथाइलिन ग्लाइकॉल, पीईजी नाम सुना होगा, ठीक है ना। They are ideal for use in ointment that require easy washability. जो हम चाहते हैं कि हमारा ointment ऐसा बने कि आराम से धुल जाए, इजी वॉशेबिलिटी, तब हम पीईजी का इस्तेमाल करते हुए वाटर सॉल्युबल बेस बनाएंगे। And for delivering water soluble drugs, और हमारे ड्रग्स कुछ ऐसे हैं जो पानी में सॉल्युबल होते हैं, उस अवस्था में हम लोग वाटर सॉल्युबल बेस का यूज करेंगे। एग्जाम्पल कार्बोवैक्सेस, कार्बोवैक्सेस, पेक्टिन, ट्रैगाकैन, सेलुलोज डेरिवेटिव, ठीक है ना। अच्छा, ये नाम है, इसके नंबर है 200, 300, 1500 फॉर विस्कस लिक्विड और फॉर विस्कस लिक्विड, ठीक है, दोनों एक ही हो गया। जेलेटिन हो गया, एनिमल से आता है, सिलिका जेल, बेंटोनाइट केमिकल है ये। फॉर लो विस्कोसिटी के लिए ग्लिसरीन, ग्लिसराइल मोनोस्टीरेट का इस्तेमाल होता है। तो बहुत सारे हमारे पास क्या है, वाटर सॉल्युबल बेसेस हैं। बेस मतलब समझते हो, व्हीकल बता चुका हूं पहले मैं, ठीक है। कॉम्बिनेशन बेसिस में हम दो तीन दो तरह के बेसिस का यूज करेंगे। Combination basis are ointment basis that combine two और more types of bases. Obvious सी बात है, दो या ऊपर की जो चार टाइप हमने पढ़ी उनमें से किन्हीं दो बेसिस को मिक्स करके हम अपना एक नया बेस बनाते हैं। To provide a synergistic effect, हम चाहते हैं कि दो इफेक्ट आपस में एक दूसरे को सपोर्ट करें, दैट इज कॉल्ड सिनर्जिस्टिक, जब एक इफेक्ट दूसरे इफेक्ट को सपोर्ट करता है। For example, a combination of hydrocarbon and absorption base can be used to provide the both occlusive and absorbent property. अब हम दोनों प्रॉपर्टी चाहते हैं तो हम लोग ये दो बेस को मिला करके बेस तैयार करेंगे। यहां से हमें ऑक्लूसिव प्रॉपर्टी और एब्जॉर्बेंट प्रॉपर्टी दोनों मिल जाएंगे। यानी कि बेसिस की जो प्रॉपर्टी है, सब हर एक बेस की अलग-अलग प्रॉपर्टी है, और हम चाहते हैं कि दोनों प्रॉपर्टी चाहिए हमें ointment में, उन दोनों बेस को मिला करके फिर हम बेस तैयार करेंगे। क्लियर है बातें?
ये बेसिस इंपॉर्टेंट है आगे, क्योंकि मैं सीधा बोलूंगा कि जो बेस हमने वहां पढ़े हैं वही वाले बेस हैं, ठीक है, बार बार एक्सप्लेन नहीं करूंगा इसको। अब प्रॉपर्टीज बेटा, यहाँ पे ये मैंने थोड़ा सा एक मिल गया मेरे को, तो ये मैं आप तुम लोगों को दे रहा हूँ, ठीक है ना। इसमें क्या है कि तुमको समझना है कि इस तरीके से तुम्हें याद रखना है। कंपोजिशन एक दो तीन चार और ये वाटर मिसिबल ointment बेसिस, ठीक है ना। एब्जॉर्प्शन हो गया, अच्छा ये दोनों को तोड़ दिया है ये वाला, ठीक है, वाटर इन ऑयल और ऑयल इन वाटर टाइप का, और ये वाटर ये है ना वन टू और ये थ्री एंड ये फोर। तो प्रॉपर्टीज क्या, कंपोजिशन, ये ऑलिजिनस है, ये भी oleaginous base plus water oil surfactant, ये oleaginous base plus water in water या water in oil, oleaginous base plus oil in water, ये पॉलीइथाइलिन ग्लाइकोल्स। इस तरह से चार्ट में इसको याद रखेंगे तो बेसिस अच्छे से याद हो जाएंगे। वाटर कंटेंट की बात करें, एनहाइड्रस एनहाइड्रस हाइड्रस हाइड्रस, ये एनहाइड्रस, ये पानी वाले हैं दोनों, है ना। इसके अंदर क्योंकि ऑयल इन वाटर कह लो या वाटर इन ऑयल कह लो, बात एक ही, उसके अंदर पानी होता ही होता है। एफिनिटी फॉर वाटर, वाटर के लिए क्या एफिनिटी है, ये पानी से दूर भागेगा, फॉबिक है, फिलिक है, लविंग है, philic loving, philic loving, philic loving. केवल पानी से दूर भागने वाला कौन सा है, ये ऑलिजिनस वाला। स्प्रेडेबिलिटी, ये बड़ी मुश्किल से फैलता है, बड़ी मुश्किल से, मॉडरेट, इजी, मॉडरेट, इजी, ये इजीली है, पूरे में आराम से लगाएंगे तो बहुत इजीली फैल जाता है। Washability, non washable, non washable, non और पुअरली वॉशेबल, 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 ये दोनों धुल जाएंगे अगर इनके बने होंगे, ठीक है, यानी कि जहां पानी होगा वो धुल जाएगा, जहां पानी नहीं होगा वो नहीं धुलेंगे। स्टेबिलिटी, ठीक है ना, oils poor hydrocarbon better, oil की पुअर है hydrocarbon better, oils poor hydrocarbon better, ठीक है, अनस्टेबल है, ये अनस्टेबल है, ये स्टेबल है। ड्रग इनकॉर्पोरेशन पोटेंशियल, सॉलिड और ऑयल सॉल्युबल, सॉलिड और ऑयल दोनों तरह के ड्रग्स यूज कर सकते हैं, solid oil and aqueous solutions, कौन कौन से ड्रग इस्तेमाल कर सकते हैं, solid oils and aqueous solution सब इस्तेमाल कर सकते हैं, solid drugs aqueous solution drugs को इस्तेमाल कर सकते हैं, सॉलिड और एक्वस सोल्यूशन ड्रग को इस्तेमाल कर सकते हैं। खैर, ठीक है ना, तो ये तुम एक दो तीन चार पाँच छः और सात, तो सात प्रॉपर्टीज हैं, हर एक बेस की क्या प्रॉपर्टी है, अगर बेस के ऊपर क्वेश्चन आता है ये चार्ट बना करके इस तरह से आ जाओगे, पूरे पांच में से पांच नंबर मिलने वाले हैं अगर बेस के ऊपर क्वेश्चन आता है तो, ठीक है ना। ड्रग इनकॉर्पोरेशन पोटेंशियल मतलब किस टाइप के ड्रग्स को ये अपने अंदर अच्छे से डिजोल्व कर सकता है, ठीक है। स्टेबिलिटी की बात हो गई, poor poor unstable unstable stable है वो, ठीक है। तो इस तरह से हम इसको याद कर लेंगे। नेक्स्ट है इसकी आइडियल प्रॉपर्टी की बात करें तो आइडियल प्रॉपर्टी हम सबको पता है, बॉडी के ऊपर इस्तेमाल कर रहे हैं तो कॉम्पिटेबल विद स्किन, स्किन के साथ कॉम्पिटेबल होना चाहिए, मतलब स्किन में अच्छा फील कराए, स्किन का जो पीएच है, स्किन का हमारा पीएच होता है उतना ही पीएच होना चाहिए, ठीक है। इनर्ट होना चाहिए, स्किन में किसी टाइप की रिएक्शन नहीं देनी चाहिए, नॉन इरिटेटिंग होना चाहिए, नॉन सेंसिटाइजिंग होना चाहिए, ऐसा नहीं कि लगा दिया दर्द हो रहा है खुजली हो रही है, ऐसा नहीं होना चाहिए।
गुड सॉल्वेंट और इमल्सिफाइंग एजेंट, इसको एक अच्छा सॉल्वेंट और इमल्सिफाइंग एजेंट होना चाहिए। Emollient, protective, non greasy and easily removable, ये सारी प्रॉपर्टी होनी चाहिए। इमोलिएंट होना चाहिए, प्रोटेक्टिव होना चाहिए, नॉन ग्रीसी होना चाहिए, इजीली रिमूव हो जाए, वॉश हो जाए धुलने पर। Release medicament easily at the site of administration, जहां पे उसे अप्लाई करेंगे साइट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन पर, वहां आराम से मेडिकामेंट रिलीज हो जाए, निकल जाए और स्किन में चली जाए। Pharmaceutical elegant and good stability, pharmaceutically उसे एक अच्छा दिखना चाहिए और उसकी स्टेबिलिटी अच्छी होनी चाहिए। कॉमन सी चीजें मन से बना के लिख दोगे, आइडल प्रॉपर्टीज, ठीक है ना। एडिटिव की बात करें, क्या क्या चीजें डाली जाती है उसके अंदर, प्रिजर्वेटिव डाले जाते हैं, methyl paraben, propyl paraben common है, एंटीऑक्सीडेंट डाले जाते हैं, butylated hydroxy anisole, butylated hydroxy toluene. Chelating agent का इस्तेमाल किया जाता है, ईडीटीए कॉमन है, सब जगह यही इस्तेमाल होता है। ह्यूमेक्टेंट, ग्लिसरीन और सॉर्बिटॉन, ह्यूमेक्टेंट बता चुका हूं क्या होता है ह्यूमेक्टेंट, फटाफट कमेंट करो क्या होता है, देखें जरा कितना पढ़ाई कर रहे हो। परफ्यूम्स, खुशबू के लिए, अगर खुशबू चाहते हैं ointment में, है ना, कई बार लोशन लगाते हैं बड़ी अच्छी अच्छी खुशबू सी आती है, ठीक है, तो एडिटिव का इस्तेमाल होता है। अब द इंपॉर्टेंट पार्ट जो सबसे ज्यादा संभावना है क्वेश्चन जिस पर आने की, that is preparation of ointment. Trituration, fusion, ठीक है, ट्राइटुरेशन होता है एक तरह से, जैसे कि मोटर और पेस्टल में हम लोग पीस पीस के बनाते हैं ना, that is called trituration. Fusion यानी कि मेल्ट कर रहे हैं हम लोग, क्या कर रहे हैं, मेल्ट कर रहे हैं। यहां पर क्या है, मोर्टार और पेस्टल, ठीक है ना, वैद्य लोग जैसे पीसते हैं, केमिकल रिएक्शन कराकर या इमल्सिफाई करके हम लोग बनाते हैं। तो चार मेथड हैं ointment को बनाने के, ये चारों मेथड यहाँ पे अच्छे से समझना, क्योंकि ये चारों मेथड जब आगे के लेक्चर आएंगे क्रीम के, जेल के, पेस्ट के, तो मैं सीधा लिखूंगा ट्राइटुरेशन, फ्यूजन, तो सब जगह सेम ही तरीके हैं, एक ही यही लिख के आओगे, ठीक है ना, और थोड़ा बहुत चेंजेस होंगे वो मैं वहां बता दूंगा। तो सब में यही तरीके लिखने, सब इसी तरीके से बन रहे हैं ये, ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो फटाफट इन चारों मेथड को अगर हम देखें यहाँ पर, तो ट्राइट्यूरेशन में क्या है, वाइडली यूज्ड मेथड, सबसे ज्यादा कोई मेथड अगर इस्तेमाल होता है ointment बनाने के लिए तो ट्राइट्यूरेशन मेथड। कहां कहां इस्तेमाल होता है, फॉर एक्सटेम्पोरेनियस प्रिपरेशन। एक्सटेम्पोरेनियस कहां होता है, जो हॉस्पिटल फार्मेसी वगैरह में तुरंत तुरंत बनाना होता है वहां पर। When the base is soft and medicament is solid insoluble, base हमारा सॉफ्ट है और मेडिकामेंट क्या है, सॉलिड है, तो पीसने की जरूरत पड़ती है उसको, ठीक है। Small amount of liquid incorporated in the base, और कई बार थोड़ा थोड़ा लिक्विड डालना पड़ता है तो फिर मिलाना पड़ता है, तो वहां पर हमें ट्राइचुरेशन मेथड का इस्तेमाल करना पड़ता है। एडवांटेज क्या है, involve mixing as well as size reduction, क्योंकि मोर्टार पेस्टल से पीस रहे हैं तो मिक्सिंग भी हो रही है अच्छे से और साइज कोई पार्टिकल वगैरह है तो टूट के छोटा भी हो जाएगा। क्लियर है। Now procedure, reduce the solid medicament to fine powder. सबसे पहले हम पीस पीस के उसको छोटे छोटे महीन पाउडर में बदल लेंगे। Medicament is mixed with small amount of base, थोड़ा सा बेस लेंगे और उसमें दवाई डालेंगे, ठीक है ना, और उसे मिक्स करेंगे। Base on ointment slab, slab जो स्लैब स्लैब जहां पे हम लोग कर रहे हैं उस स्लैब मतलब जहां पे हम लोग ये काम कर रहे हैं, with a stainless steel spatula until a homogeneous product is formed. तो हम लोग ऐसा भी कर सकते हैं, जो हमारे पास स्पैचुला होता है और थोड़ा सा बेस लिया, ठीक है, थोड़ा सा बेस लिया और थोड़ा सा इसमें लिक्विड डाल दिया और इसको लेकर के ऐसे ऐसे, है ना, इस तरीके से इस तरीके से बार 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 ऐसे मिलाते रहते हैं, मिलाते रहते हैं, गाढ़ा गाढ़ा सा लेप जैसा बन जाता है। ठीक है, बात समझ में आई? Okay, now add remaining quantity of base with uniform mixing. Point, आ, क्या कहते हैं, ये डाल चुके थे, मेडिकामेंट डाल चुके थे, उसके बाद थोड़ा सा हमने बेस भी ले लिया था, जो बचा हुआ बेस है वो रिमेनिंग क्वांटिटी ऑफ बेस वो भी अब मिला देंगे, ठीक है ना। फिर incorporate any liquid ingredient if present, और अब कोई इंग्रेडिएंट और बचा हुआ लिक्विड वाला तो उसको भी मिला देंगे। Mortar and pestle to be used in case of large quantity of liquid is used. जब बहुत बड़ी थोड़ी लिक्विड थोड़ा ज्यादा होता है तो मोर्टार पेसल का इस्तेमाल कर लेते हैं, अदरवाइज होता है ना हम लोग करते हैं थोड़ा थोड़ा पानी डालते हैं, जैसे थोड़ा सा पानी डाला, थोड़ा सा पाउडर डाला और फिर ऐसे ऐसे करके लेप सा बनाते हैं। डेट इज वही स्पैचुला की हेल्प से हम लोग यहाँ पे काम कर रहे हैं, तो वही है, वही प्रोसेस है। हम थोड़ा सा सारी दवाई डाल देंगे, बेस डाल देंगे, फिर ऐसे ऐसे मिला मिला के मिला मिला के पूरा लेप सा बन जाएगा। फिर जो बचा हुआ बेस है वो सारा डाल देंगे, पूरा अच्छे से मिला देंगे। अब लास्ट में कोई लिक्विड वगैरह कुछ बचा हुआ है तो उसको डालकर फिर अच्छे से मिला लेंगे। क्लियर हो गया। फ्यूजन मेथड, फ्यूजन का मतलब फिजिक्स में क्या पढ़ा है, मेल्टिंग, ये तो सिंपल है, ठीक है ना। Suitable when ointment bases contain number of solid ingredient, जब बहुत सारे सॉलिड इंग्रेडिएंट्स हैं तो कब तक बार बार पीसोगे, लो ऐसे झोंक दो, लो पिघला दो इन्हें, ठीक है। तो बहुत सारे सॉलिड इंग्रेडिएंट्स हैं तो कब तक पीसोगे भाई, और सबका मेल्टिंग पॉइंट भी अलग अलग है। तो प्रोसीजर कहता है, ये प्रोसीजर को यहां होना चाहिए था, क्या है procedure, ointment bases are melted in decreasing order of their melting point, ठीक है। इनको हम decreasing order of melting point के हिसाब से मेल्ट करते हैं। Highest melting point should be melted first, low melting point next, ठीक है ना। सबसे जिसका हाई मेल्टिंग पॉइंट उसको पहले पिघला लेंगे, ठीक है, फिर लो वाला है उसको पिघलाएंगे। This avoid over heating of substances of low melting point. इससे क्या होता है, जो लो मेल्टिंग पॉइंट जिनका होता है वो ओवर हीट होने से बच जाते हैं। अदरवाइज पता चला हमने क्या किया, इसको पहले रख दिया, क्या कहते हैं, ठीक है, जो highest melting point should be melted first, low melting point, highest melting point वाले को पहले पिघला लिया, फिर जो कम मेल्टिंग पॉइंट वाले उसको पिघलाया। उसमें क्या हमको बार बार टेम्परेचर थोड़ा थोड़ा कम करना पड़ेगा। अगर बढ़ा के रखेंगे तो जिसको मेल्टिंग पॉइंट कम चाहिए वो ओवरहीट हो सकता है, वो ब्रेक कर सकता है, मतलब अनस्टेबल डिग्रेड कर सकता है। फिर क्या करेंगे, incorporate medicament slowly to the melted mass. अब जो हमने सारा पिघला लिया है उसके अंदर धीरे धीरे करके क्या डालेंगे, अपने मेडिसिन डालेंगे, स्टिर हिलाएंगे थॉरोली लगातार, until mass cool down and homogeneous product is form, जब तक कि वो ठंडा ना हो जाए और एक होमोजीनियस, एक तार पेस्ट टाइप का प्रोडक्ट ना बन जाए। लिक्विड इंग्रेडिएंट्स और aqueous substance should be heated to the same temperature as the melted base before the addition. जिस टेम्परेचर पे बेस को पिघलाया गया है, लिक्विड इंग्रेडिएंट्स को भी उसी में हम लोग पहले उतने ही टेम्परेचर पे हीट करेंगे और फिर उसको उसमें मिला देते हैं।
If not, wax और solid will cool down quickly and get separated. अगर हम ऐसा नहीं करते हैं, लिक्विड को हीट नहीं करेंगे, तो ऐसा नहीं करते हैं तो वैक्स और सॉलिड जो होते हैं वो तुरंत ठंडे हो जाएंगे और अलग-अलग हो जाएंगे, फिर वो दिक्कत कर जाएगा, है ना। तो सिंपल सी प्रोसेस है, क्या क्या करना है बात समझ में आ गई है। प्रिकॉशन क्या लेना है, stirring is done continuously homogeneous mass, लगातार हिलाते रहना है जिससे कि एक समान एक तार जो हमारा मास बन के आएगा, जो पेस्ट बन के आएगा, लेप जो ointment बन के आएगा वो एक समान रहे। Vigorous stirring should be avoided, बहुत तेज तेज नहीं हिलाना है, इससे क्या होगा, to prevent the entrapment of air. बहुत तेज तेज हिलाएंगे तो कोई एयर अगर उसके अंदर फंस गई है तो वो उसके अंदर ही रह जाएगी। धीरे धीरे हिलाएंगे जिससे कि क्या है, कोई एयर जाएगी तो आराम से निकल के भी आ जाएगी। Rapid cooling should be avoided, तुरंत ठंडा नहीं करना है to get a uniform product, otherwise क्या एकदम ठंडा होगा तो जैसे बताया ना, ठंडा होगा तो ये क्या होगा, वैक्स और सॉलिड जो है वो अलग-अलग हो सकते हैं, जो वैक्स था हमारा और जो मेडिकामेंट थे, ठीक है ना। टू रिमूव द डस्ट और फॉरेन पार्टिकल स्ट्रेन थ्रू मुस्लिन क्लॉथ, अगर लगता है कि फॉरेन पार्टिकल वगैरह है तो मुस्लिन क्लॉथ की हेल्प से स्ट्रेन, उसे निचोड़ लेंगे हम लोग, तो क्या होगा, जो फॉरेन पार्टिकल है वो हमारा हट जाएगा। क्लियर है बातें? नाउ केमिकल रिएक्शन। अब केमिकल रिएक्शन का मतलब ये है कि यहां पर हमारे क्या है, बेस में कुछ केमिकल रिएक्शंस होते हैं और जिसकी हेल्प से हमारा जो है ointment बनता है। तो preparation of some ointment involve chemical reactions. Iodine ointment जिसके अंदर आयोड-, एक होता है आयोडीन फ्री ointment और एक होता है iodine ointment, iodine combined form with ointment base, यानी कि बेस के अंदर आयोडीन फ्री पड़ी हुई है, एक में क्या है आयोडीन ointment बेस के साथ कंबाइंड हो गई है, जुड़ गई है, ठीक है। तो अब है क्या चीज समझते हैं जरा। ointment कंटेनिंग फ्री आयोडीन, ऐसे ointment जिसके अंदर फ्री आयोडीन है। आयोडीन, अच्छा ये आयोडीन के साथ ही है इसलिए यहाँ पे क्या यही बनाया जाता है, तो इसीलिए इसी को यहाँ जिक्र किया गया है। Iodine is slightly soluble in fats and vegetable oils, तो पहले बता रहा है आयोडीन फैट्स और वेजिटेबल ऑयल्स में थोड़ा बहुत घुल जाता है। Readily soluble is potassium iodide, ठीक है, तुरंत सॉल्युबल हो जाएगा और क्या बना लेता है, potassium iodide solution in water due to formation of polyiodide, potassium iodide I two, potassium iodide two I two, potassium iodide three I two. तो पोटेशियम के साथ मिलकर क्या बनाएगा, ये पोटेशियम आयोडाइड बना लेता है। Polyiodides are readily soluble in water, जो पॉलीआयोडाइड्स हैं ये बन गए हैं पानी के अंदर तुरंत घुल जाएंगे, अल्कोहल के अंदर भी और ग्लिसरीन के अंदर भी। This solution may be incorporated with absorption type ointment base, और इनको फिर हम लोग क्या करते हैं, एब्जॉर्प्शन टाइप ointment बेस में हम लोग डाल देते हैं। तो यहां पर हमारे पास क्या हम देख सकते हैं, आयोडीन हमारी क्या है, फ्री है, टू आई टू, ये आयोडीन हमारी क्या है, फ्री है, ठीक है। अब उससे क्या फर्क पड़ा, उससे फर्क ये पड़ेगा, देखो यहां पे पड़े, इसको समझ लें फिर उसके बारे में बात करते हैं। अब ointment कंटेनिंग कंबाइंड आयोडीन, अब होता क्या है कुछ केस में fixed oil and many fat fats obtained from vegetable and animal sources contain unsaturated constituent, इनके अंदर अनसैचुरेशन डबल बॉन्ड होता है। अब डबल बॉन्ड होने की वजह से iodine combines with double bond, जो आयोडीन है वो इस डबल बॉन्ड के साथ कंबाइन हो जाती है, आई आई, तो आयोडीन क्या होगी, ब्रेक कर गई, तो आयोडीन तो खत्म हो गई, एक आई इधर चला गया, आई का इधर। अच्छा मैं तुमसे कहूँ बताओ ये आयोडीन है कि ये आयोडीन है, तो ध्यान रखना बेटा ये आयोडीन है, आई टू आयोडीन होता है, I is a atom not iodine, ठीक है, बात समझ में आई। तो ये एटम है, यानी कि जो कलर होता है वो इस आई टू की वजह से होता है, सिंगल आई किसी टाइप का कलर शो नहीं करता। ओके, नाउ अब यहाँ पर क्या है, फ्री आयोडीन तो अवेलेबल है नहीं, ये जो पहले फ्री आयोडीन थी वो है ही नहीं यहाँ पर, वो डबल बॉन्ड के साथ इन्वॉल्व हो गई है, is not available, so ointment appears dark. अब ointment कैसा है, डार्क अपीयर हो रहा है, greenish black in colour, leaves no stain. अब क्योंकि पहले आयोडीन फ्री रहता था ऊपर वाले में, तो उसकी वजह से आयोडीन की वजह से काला काला दाग लग जाता था या स्टेन दाग लग जाता है। When rubbed into the skin, hence known as non staining iodine ointment. और इसको हम लोग क्या बोलते हैं, नॉन स्टेनिंग आयोडीन ointment बोलते हैं। तो जब इस तरीके से हमारे बेस में रिएक्शंस हो जाती हैं तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, केमिकल रिएक्शन मेथड बोलते हैं। क्लियर है? नाउ इमल्सिफिकेशन मेथड, यहाँ पे इमल्सिफाइंग एजेंट का इस्तेमाल होगा बस। Fat oil waxes are melted together, यहाँ पर क्या होगा, सबको एक साथ, एक साथ मेल्ट कर देंगे to a temperature of 70 degree centigrade, लगभग 70 डिग्री पर सबको एक साथ मेल्ट कर देंगे। Aqueous solution of the heat stable water soluble compound is also heated to the same temperature. एक पानी वाला सॉल्यूशन, उसको भी हम जो कि हीट स्टेबल होगा, एक्वस सॉल्यूशन यानी कि इसके अंदर हमने कुछ इंग्रेडिएंट डाले हुए हैं। सॉल्यूशन का मतलब क्या होता है, कोई हमने इंग्रेडिएंट डाल करके पानी तैयार किया, उसको हीट कर दिया, लेकिन जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो हीट स्टेबल होंगे, वाटर सॉल्युबल होने चाहिए, ठीक है ना, और सेम टेम्परेचर यानी कि 70 डिग्री पे उसको हमने क्या कर दिया, हीट कर दिया। अब solution is slowly added to the melted base with continuous stirring until cool. तो लगातार पानी वाला सॉल्यूशन को डालते जाएँगे ऊपर वाले बेस में और फिर हिलाते जाएँगे जब तक कि ठंडा नहीं हो जाता है। अब क्या ध्यान रखना है, अब क्या है हमारा इमल्सन है ना, तो इमल्सिफाइंग एजेंट का भी इस्तेमाल होगा जिससे कि पानी और ये फैट जो ऊपर वाले ऑयल और फैट थे ये आपस में आ-, अच्छे से मिक्स हो जाए, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर इमल्सिफाइंग एजेंट का भी यूज करते हैं, is needed to make a stable emulsion. तो अब ये इमल्सन इमल्सिफाइंग एजेंट वाली कहानी वही आगे पीछे वाली, बस हमको यहाँ समझना था कि जो फैट होते हैं बेसिस, उसके अंदर हम दवाइयों को पानी के अंदर घोल करके फिर इसके अंदर डालते हैं, क्योंकि हमें ointment बनाना तो गाढ़ा गाढ़ा चाहिए होगा, ठीक है ना। तो तरीका ये है कि पहले इसको अलग हीट कर लेंगे, इसको अलग हीट कर लेंगे, फिर इसके अंदर इमल्सिफाइंग एजेंट डाल करके दोनों को मिक्स कर देंगे, ठीक है। तो water soluble soaps commonly used emulsifier for semi solid oil in water emulsion, ये याद रखेंगे। वाटर सॉल्युबल सोप्स, जब oil in water dispersion medium क्या है, वाटर है, तब वाटर सॉल्युबल सोप्स का इस्तेमाल होगा। Combination of tri ethanol amine stearate soap and cetyl alcohol is used, जब ऑयल इन वाटर का इस्तेमाल होगा, ठीक है। तो दो तरीके से हम इस्तेमाल कर सकते हैं ऑयल इन वाटर के लिए, तो यहाँ पे अलग से लिख सकते हो। ऑयल इन वाटर में दो टाइप के हैं, ठीक है, सॉल्युबल सोप और tri ethanol amine stearate soap. और beeswax and divalent calcium ion used in Water in oil emulsion. ये जो हमारा इमल्सिफाइंग एजेंट है डाइवेलेंट कैल्शियम आयन या बीस वैक्स, जब हम वाटर इन ऑयल टाइप का इमल्शन बनाएंगे तब इसका इस्तेमाल करेंगे। These are the emulsifying agent. तो बात समझ में आ रही है, हम यहाँ बेस तैयार कर रहे हैं बेटा, दिमाग में रखना है बेस, एक गाढ़ा गाढ़ा चिकना चिकना जैसे कि वैसलीन होती है ऐसा बेस तैयार करते हैं, उसके अंदर हमें दवाइयों को डालना होता है। तो कई सारे तरीके हैं यहाँ पे, ठीक है ना। ये हमारा इमल्सिफिकेशन मेथड है, केमिकल रिएक्शन मेथड था, ठीक है ना, फ्यूजन मेथड था और ट्राइचुरेशन मेथड था। तो चार मेथड हमने यहां सीखे। अब आगे आते हैं, प्रिपरेशन हो गया। अब अगर प्रिपरेशन भूल जाओ, ये जनरल प्रिपरेशन, ठीक है, उसने कह दिया कि नहीं प्रिपरेशन बताओ, तो तुम कह सकते हो कि हाँ चार टाइप के होते हैं और एक जनरल आमतौर पे ये एक तरीका है, तो तरीका ये कहीं पे भी अप्लाई कर सकते हो, ठीक है ना। Preparation of ointment general method, step one, collection of ingredients and equipment, जितना भी इंग्रेडिएंट्स है उसे इकट्ठा करो, इक्विपमेंट है उसे इकट्ठा करो, कौन कौन से इक्विपमेंट लगने वाले हैं। Before starting the preparation, preparation start करने से पहले of an ointment gather all the necessary ingredients. Obviously बात है, जितना हमें जो चीज चाहिए उसको इकट्ठा कर लो, जो जो इक्विपमेंट लगने वाला है उसको इकट्ठा कर लो। The ingredients typically include the drug और ड्रग्स, एक ड्रग हो सकता है, बहुत सारे ड्रग्स हो सकते हैं, बेस और vehicle and any additional ingredient such as preservative, emulsifier, जो भी कुछ लगने वाला है सब इकट्ठा कर लो। The equipment required include mixing vessel, mix करने वाला वेसल हो सकता है, अ हीटिंग सोर्स अगर हमें हीट करने की जरूरत पड़ने वाली है, थर्मामीटर, स्पैचुला, जो भी चीज चाहिए हम लोग वहां पे इकट्ठा कर लेना। तो मेन हेडिंग तो यही होगी, यहां से बना करके लिख सकते हो, ठीक है ना। Now weight the ingredient, obviously बात है, दूसरा स्टेप किया मैंने कहा ना ये कॉमन है, अगर ऊपर वाला नहीं याद है लेकिन ऊपर वाला याद कर लो तो बेटर है, ये कॉमन है, कहीं पे भी लगा दो भाई। उसके बाद हम क्या करते हैं, वेट करते हैं, accurately weigh the required amount, जो रिक्वायर्ड अमाउंट है उसको हम लोग हर एक कितना कितना चाहिए, दो ग्राम, पांच ग्राम, बीस ग्राम, उसको हम वेट करेंगे। This is important to ensure that final product has the correct strength and consistency. Accurate weight जरूरी है जिससे कि फाइनल प्रोडक्ट में जो स्ट्रेंथ है, जो ड्रग की क्षमता है, जिस जिस क्षमता का हम लोग ट्यूब ointment बनाना चाहते हैं वो उतनी क्षमता का बने और कंसिस्टेंसी बरकरार रहे उसकी, यानी एक समान बने। मेल्ट द बेस, अब हम लोग क्या करेंगे, बेस को मेल्ट कर देंगे, ठीक है ना। Melt the base in mixing vessel using a heating source such as a water bath और हॉट प्लेट। मेल्ट करेंगे, यानी कि मेल्टिंग की जब बात आ रही है तो यहां पर किसकी बात आ गई, एक तरह से जो हम लोगों ने फ्यूजन मेथड की बात करी थी, ठीक है ना। तो ये कहीं ना कहीं मेल्ट की बात करते हैं, मेल्ट का हम लोग जब उसको मिक्स करते हैं वो भी एक तरह से मेल्टिंग ही होती है, लेकिन फिलहाल यहाँ पे फ्यूजन बेस की बात कर दी इसने। मेल्ट करेंगे, use a thermometer to monitor the temperature, एक थर्मामीटर रखेंगे कितना टेम्परेचर हमने हीट किया है, ज्यादा टेम्परेचर सत्तर डिग्री था ना वहां पर जो हमने पढ़ा था, बात समझ में आ रही है।
ठीक है, तो वो टेम्परेचर मेजर करके देगा कौन हमें, थर्मामीटर, एंड इंश्योर सुनिश्चित करेगा that base does not have overheat और बर्न। ठीक है, टेम्परेचर पता चलता रहेगा तो उससे बेस क्या ओवरहीट नहीं होगा। एडिशन ऑफ ड्रग, वो मेल्ट हो गया, अब हम ड्रग डाल देंगे। Once the base has melted, add the drug और drugs to the melting vessel, mix thoroughly, उसको लगातार मिक्स करें अच्छे से, to ensure that drug is evenly distributed throughout the base. ठीक है, मिक्स करना है थरोली, लगातार पूरे में मिक्स करना अच्छे से, जिससे कि उसका डिस्ट्रीब्यूशन पूरे बेस में अच्छे से हो जाए। एडिशनल इंग्रेडिएंट्स, अब दवाई के अलावा कोई और इंग्रेडिएंट्स हैं तो उसको मिला देंगे। इफ रिक्वायर्ड, अगर जरूरत है, add any additional ingredient such as preservative, emulsifying, emulsifiers to the mixing vessel, अगर जरूरत है तो। These ingredients help to stabilize the ointment and prolong its shelf, shelf life. Obviously बात है, जो दवाइयों के अलावा एक्स्ट्रा इंग्रेडिएंट्स होते हैं उनका काम क्या होता है, स्टेबलाइज करना ointment को और उसकी लाइफ को बढ़ाना। होमोजेनाइज द मिक्सचर, अच्छे से एक तार बनाएंगे अब। Homogenize the mixture using the spatula और ए मिक्सचर, उसकी हेल्प से अच्छे से फिर खूब हिलाएंगे, खूब हिलाएंगे ताकि एक समान हो जाए पूरा, कहीं पे ऐसा नहीं कम ज़्यादा लग रहा है, है ना। जब हम लोग कहीं पे कोई चीज़ घोलते हैं तो कहीं पे लगता है अच्छे यहाँ अच्छे से नहीं मिला, यहाँ अच्छे से, पूरा अच्छे से घुल जाता है तो पूरा एक समान दिखाई पड़ता है वो। तो होमोजेनाइज करना है। This helps to ensure that the drug and any additional ingredients are evenly distributed throughout the base. Homogenize करने से क्या होता है, ये श्योर हो जाते हैं, निश्चिंत हो जाता है कि हाँ अब कहीं से भी तुम कोई भी थोड़ा सा भी ointment लोगे तो उतने ointment कहीं से भी लोगे तो एक समान दवाई हमको मिलने वाली है। फिर कूल कर देंगे और स्टोर कर लेंगे। Allow the mixture to cool to room temperature before transferring it to the suitable container. पहले ठंडा करना है कंटेनर में डालने से पहले, फिर स्टोर कर देंगे। Store the ointment in cool dry place, ठंडे ड्राई प्लेस में कूल, अ, स्टोर करेंगे फॉर, और उसे डायरेक्ट सनलाइट से बचा के रखेंगे। बात समझ में आ रही है? तो बेसिक से स्टेप थे, ये स्टेप लिख दो, है ना। और ये है जनरल स्टेप जो हम तुम ना चाहते हुए भी तुम्हें याद रहेंगे। तुम लाख भूलने की कोशिश करो, ये स्टेप नहीं भूलोगे कि अच्छा हाँ हमें एक पहले इकट्ठा करना है, तौलना है, फिर पिघलाना है, फिर दवाई मिलानी है, उसके अलावा कोई और चीज़ है उसको मिला देना है, फिर अच्छे से हिला देना है और फिर स्टोर कर देना है। ठीक है, ये ना चाहते हुए भी तुम्हें याद रहेगा। बात समझ में आई? नेक्स्ट है पैकेजिंग। अब पैकेजिंग में थोड़ा सा लेके आया क्योंकि यहाँ पर कुछ बातें थी। जो ointment जार होते हैं, क्वेश्चन कई बार आ सकता है यहाँ से, तो इसको थोड़ा देखेंगे। देखो ये ointment जार होता है, इसके अंदर देखा कागज की एक फ्लिप होती है, इसके ऊपर एक कागज की ये लगी होती है जो फिर यहाँ रहती है। इसको हम वो कहते हैं लीनियर लाइनर कहते हैं, सॉरी क्या कहते हैं, लाइनर कहते हैं। इसे हम लोग क्या कहते हैं, लाइनर।
ये कैप है, इसमें लाइनर लगा हुआ है, ठीक है। तो इसको याद रखना है, लाइनर कहा जाता है, इसीलिए इसको लेके आया मैं कि लाइनर क्या है। तो ointment jar made up of colourless और कलर्ड ग्लास, कलरलेस हो सकता है या किसी कलर का बना हुआ हो सकता है। Amber coloured for light sensitive preparation, वो एम्बर कलर का होगा अगर लाइट सेंसिटिव है, ठीक है, लाइट से खराब हो सकता है, तो एम्बर कलर का हम लोग जार इस्तेमाल करेंगे। विद स्क्रू कैप्स, यहाँ पे स्क्रू रहते हैं, तुमको पता है अच्छे से। With impermeable liner, liner impermeable यानी कोई भी ointment इसको क्रॉस करके बाहर नहीं आना चाहिए, ठीक है। ये तो जार की बात होगी। ट्यूब की बात करें तो मेड ऑफ ऑफ टिन और प्लास्टिक, हमें पता है जो ट्यूब आते हैं या तो प्लास्टिक के होते हैं या टिन के होते हैं। Supplied with an applicator, these are the applicator ना, ट्यूब के आगे लगे होते हैं, कस दिए जाते हैं तो यहाँ से दवा निकलती है, इनको हम लोग क्या बोलते हैं, एप्लीकेटर। स्टोरेज कंडीशन, तो store in well close container and in cool place, एक जो है ना ठंडी जगह पे रखना है, एक ऐसे जगह कंटेनर में रखना है जिसको अच्छे से बंद कर सकें। Protect from high temperature, direct sunlight, high temperature या डायरेक्ट सनलाइट से बचाना है। Prevent the loss of volatile constituent, अगर इसके अंदर कोई वोलेटाइल कॉन्स्टिट्यूएंट है जो उड़ सकता है उसको बचाना है। High temperature soften and melt और मेल्ट बेस, अगर बेस है तो हाई टेम्परेचर कर दोगे तो बेस जो थोड़ा सा गाढ़ा गाढ़ा होता है ना वो पिघल के पानी जैसा हो सकता है। सेपरेशन ऑफ फेजेस में टेक प्लेस, फेजेस जैसे ऑयल और वाटर फेज है वो फेज का सेपरेशन हो सकता है, ठीक है। लेबलिंग में क्या लिखा जाएगा, साफ साफ लिखा जाएगा for external use only. Clear है बातें? तो सिंपल सिंपल सी चीजें थी। ओके, अच्छा यहाँ पे कुछ छूटा तो नहीं है। ओके, तो ये लेक्चर हमारा यहाँ पर फिनिश होता है, ठीक है। ointment को लेकर के जल्दी इसके बाकी लेक्चर भी आएँगे। तो बेटा पढ़ना है, ये ointment को अच्छे से पढ़ लेना तो आगे के लेक्चर समझने में बड़ी आसानी रहेगी, उनको जल्दी जल्दी खत्म कर पाऊँगा मैं, ठीक है ना। तो लिंक नोट्स का पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया होता है बेटा, अभी बहुत से बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, उसमें जाओगे क्लिक करोगे डाउनलोड कर सकते हो। दिक्कत है कॉल करो, बहुत से बच्चे रोज कॉल करते हो, अच्छा लगता है बच्चों की हेल्प करते हुए मेरे को, ठीक है ना। और ये अपना मस्त ऐप है, और अच्छे से पढ़ाई करना चाहते हो ऐप पे आओ, ऐप पे जुड़ो आकर के, ठीक है ना। मात्र ग्यारह सौ रुपए का हमारा ये ऐप है। और सबसे जरूरी चीज जो करनी है वो करना है रिवीजन। तो पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो। All the best.